हेलो दोस्तों, आज आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ इनकम फ्रॉम capital gain. अगर एग्जाम में इसके ऊपर क्वेश्चन आया तो उसका प्रेजेंटेशन कैसे रहना चाहिए। देखो क्वेश्चन दो पार्ट से दोनों को अपन सॉल्व कर लेंगे। क्वेश्चन कितने मार्क्स का है? एक क्वेश्चन दो मार्क का है। अपना आंसर बहुत ज्यादा लेंदी भी नहीं रहना चाहिए, एग्जाम में टाइम कंस्ट्रेंट रहता है। जितने मार्क्स के लिए क्वेश्चन आया उतने मार्क्स जस्टिफाई होने चाहिए, अपना आंसर के हिसाब से उतना ही लिखो। सबसे पहले on 20 December 2021 5000 shares of AB Limited, a listed company, were sold by Mr. Kumar at the rate 500 per share and STT was paid at the time of sale of shares. These shares were acquired by him on 5th June 2017 at the rate 425 per share by paying STT at the time of purchase. Buy and sell के टाइम पे STT पे हो चुका है, यानी कि, अ, ये आपका रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज का ट्रांजैक्शन है और पीरियड ऑफ होल्डिंग आपका क्योंकि 12 मंथ से ज्यादा है, इसके लिए बन गया long term capital gain taxable under section 112A। 31 जनवरी वाले टाइम पे इसका कितना था फेयर मार्केट वैल्यू 450 रुपीस। चलो इसका सबसे पहले एक प्रेजेंटेशन मैं बता देता हूँ आपको, ठीक है। Computation of long term capital gain on sale of 500 shares of AB Limited. Sir यहाँ पे ये लॉन्ग टर्म capital gain क्यों है ये लिखना जरूरी है क्या? तो आंसर is नहीं। क्वेश्चन दो मार्क का है। हाँ, अगर क्वेश्चन तीन चार मार्क का रहता तो आपको वो भी लिखना पड़ा रहता है कि लॉन्ग टर्म क्यों है एंड शॉर्ट टर्म क्यों नहीं है, बट यहाँ पे जरूरत नहीं है। क्यों? दो मार्क्स के लिए क्वेश्चन है, ठीक है। चलो यहाँ पे आया मेरा पर्टिकुलर्स, यहाँ पे आया अमाउंट इन रुपीज। तो सबसे पहले मैं लिख दूंगा यहाँ पे serial number, of course serial number particular, serial number 1, sale value कितना है मेरा सेल वैल्यू, कितने शेयर्स बेचे थे मैंने 500 रुपीस के हिसाब से 5000 शेयर्स बेचे, तो मुझे पैसा कितना मिला 25 लाख रुपीस मैंने कमाया। कितना पैसा कमाया? 25 लाख। एक ही मिनट मैं कैलसी निकल रहा हूँ मेरा, ओहो चलो कोई नहीं। सेकेंड बात क्या दिया हुआ है मेरे पास, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। क्या निकालना है मुझे? कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। उसके अंदर मैं लिखूंगा ऐसा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या लिखूं मैं यहाँ पे, हायर ऑफ A, cost of acquisition कितना था मेरा एक्चुअल में कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, मैंने उसको कितने में खरीदा था, तो 450 रुपीज नहीं 425, ओके, तो 425 इंटू 500 ये था मेरा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, यानी कि कितना था 21,25,000। दूसरा सेकेंड पॉइंट में मैं क्या लिखूंगा, लोअर ऑफ, लोअर ऑफ उसका first point fair market value as on 31 जनवरी 2018 कितना था वो 450 इंटू 500, यानी कि ये कितना आ गया 450 इंटू 500 अगर मैं करूंगा तो, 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 तो कितना आएगा, एक ही मिनट है। और दूसरा क्या लेना है मुझे, सेलिंग प्राइस, यानी कि कितना आएगा यहाँ पे 500 इंटू 5000, 5000 कर दो, करो आप लोग कैलसी पे मेरे साथ, 5000 इंटू 450 कितना आता है 22,500, और यहाँ पे कितना आता है 25 लाख। तो इन दोनों में का लोअर मैं किसको सिलेक्ट करूंगा, ये अमाउंट को, है ना, और उसके ऊपर higher of this and this, मतलब मेरा कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या आ जाएगा बाहर के कॉलम में, कितना लिख दूं मैं 2250। ठीक है, देखो हर एक चीज को अपन ने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है। उसके बाद में थर्ड पॉइंट में क्या लिखूंगा मैं, long term capital gain taxable under section 112A कितना आता है 25 लाख माइनस 22 लाख 50,000, 2 लाख 50,000। इधर एक नोट लिख देता हूं मैं, capital gain in excess of 1 lakh that is 2 lakh 50,000 minus 1 lakh is equal to 1 lakh 50,000 would be taxable at the rate 10%. दो मार्क्स का क्वेश्चन था, लास्ट की लाइन नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, एग्जाम में टाइम मिल रहा है, एक फ्लो बैठा है, लिख दोगे ज़्यादा बेटर रहेगा, मार्क्स कट करने के लिए कोई ऑप्शन बचेगा नहीं। सर इतना सब लिखना पड़ेगा दो मार्क्स के लिए? जी हाँ, मार्क्स चाहिए तो ये सब पॉइंट्स आपके आने ही चाहिए आंसर के अंदर। चलो अगला क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। Mister Satish is a owner of residential house which was purchased on 1st July 2015 for ten lakh fifty thousand. He sold his house on 14th October 21 for two twenty-five lakh. Valuation as per stamp duty was 45 lakh. He invested 15 lakh in RECL bond as on 20 March 2022. CII दिया हुआ है 254 एंड, uh, उस साल का दिया है थ्री, 317। तो आंसर कैसे लिखेंगे अपन इसका, चलो यहाँ पे देखो, स्टार्ट करूँ।
computation of long term capital gain on sale of residential house. आप लोग एक काम कर सकते हो, आप ना ब्रैकेट में इधर लिख दो, since holding is more than 24 months it is long term asset, capital asset लिख देना, ठीक है। फिर इधर क्या लिख दूंगा मैं, सीरियल नंबर, पर्टिकुलर्स, अमाउंट। अभी देखो ना, उसने कितने में बेचा घर, उसने कितने में बेचा, 25 लाख, बट उसका फेयर मार्केट वैल्यू कितना था, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू कितना था, 45 लाख। तो मेरे लिए तो कैलकुलेशन के लिए 45 लाख लेना पड़ेगा। तो मैं उसको ना एक ही लाइन में यहाँ पे कैसे लिख दूंगा, देखो, since stamp duty value is more than 110% of selling price, that is 45 lakh is more than, उसने कितने में बेचा था, 25 lakh into 110% for computation of capital gain selling price will be considered as stamp duty value. Selling price से अच्छी तरह वो लिख दो परचेस कंसिडरेशन या तो सेल्स कंसिडरेशन, उसको कितना मानेंगे अपन, 45 लाख। फिर दूसरे में मैं क्या करूंगा, less indexed cost of acquisition, इधर ही है ना, उसका वर्किंग करके बता दो, उसने कितने में परचेस किया था, ten lakh fifty thousand into three one seven, ten lakh fifty thousand into three one seven divided by two fifty four. तो जो भी अमाउंट आएगा करो एक बार कैलसी में, ten lakh fifty thousand into तीन सौ सत्रह डिवाइडेड बाय टू फिफ्टी फोर, कितनी अमाउंट दिख रही है आपको यहाँ पे, thirteen lakh ten thousand four thirty three. ठीक है दोस्तों, एग्जाम में ना एक ही मिनट है, क्योंकि मैं प्रेजेंटेशन बता रहा हूँ, ये गलत है, इसको नीचे ले लो और ये सब अमाउंट से ना एक लाइन में आनी चाहिए। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन नीचे लिख दो। देखो एग्जामिनर का आप लोग जितना काम इजी करोगे ना, एग्जामिनर उतने आपको मार्क्स देने वाला है। ठीक है, ये हो गया सेकंड पॉइंट, मैंने माइनस कर दिया। तो थर्ड में क्या आया मेरा, capital gain. क्या आ रहा है, capital gain, ब्रैकेट में लिख दो वन माइनस टू, कितना आएगा ये, माइनस Thirty one lakh eighty nine thousand five sixty seven. फिर नीचे क्या लिख दूंगा मैं, deduction under section fifty four E C since bonds are invested, sorry, since, since amount is invested in eligible bonds within 6 months from transfer. तो इसका भी डिडक्शन क्लेम कर लो। कितना डिडक्शन, कितना क्लेम किया था, 15 लाख, मैक्सिमम कितना मिलता 50 लाख, तो पूरा मिल जाएगा। तो लास्ट में क्या बचेगा मेरे पास, long term capital gain taxable at the rate 20%। क्या आएगा यहाँ पे मेरा अमाउंट दोस्तों, 16,89,567। टैक्स कैलकुलेट करके बताने की ज़रूरत नहीं है, क्वेश्चन में सिर्फ पूछा था capital gain को बताओ। तो ये रहा इसका प्रेजेंटेशन। लगा तो वीडियो को पॉज करके आप लोग एक बार स्क्रीनशॉट ले लो इसका। और ये था आपका दूसरा प्रेजेंटेशन। प्रेजेंटेशन ऐसा ही रहना चाहिए एग्जाम के अंदर अगर आपको पूरे मार्क्स चाहिए रहेंगे तो। ठीक है दोस्तों, चलो बाय बाय, तभी के लिए मिलेंगे कल अगले वीडियो के अंदर।